हेलो एब्रीवन वेल्कॉम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स मैं आज आपके साथ पिंपल एंड एक्ने प्रोन इसकिन के लिए एक स्क्रब शेयर करूंगी और वह स्क्रब है हेमालिया का प्यूरिफाइंग नीम इसक्रब तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप मेरे चैनल को फर्स का शेयर करना मत भूले फ्रेंड्स मुझे आप फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फोलो कर सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन वोक्स में आप वहां से चेक आउट कर लिजेगा तो फ्रेंड्स सबसे पहले इस प्रोड़क की पर्चेसिंग लिंक की बात करते हैं करते हैं एस प्रेंगर सकते हैं इस दूब करते हैं तो यह इसकी प्रोड़क से खेंड्स कर्यों में अता है तुब्स प्रोड़क कंवें और वेट फिर फ्रिफक वोग जैयों के बात नकाल सकते हैं प्लस इसमें जो एक्टिव इंग्रेयंट्स है वो नीम और अप्रिकोट और टर्मरीक है और इसकी जो कॉंटिटी है वो 50 ग्रेम कॉंटिटी हो 50 ग्रेम कॉंटिटी की MRP 75 रुपीज है और इसकी सेल्फ लाइब 3 यहर्स है आप इस प्रोडक्ट को 3 यहर्स तक यूज कर सकते जो और इसकी जो एक्टिव इंग्रेयंट्स है वो है नीम अप्रीकोट और टर्मरीक इसमें जितने भी एक्टिव क्या थी यूज किया गए है वह सारे अंटि बैक्टिडियोल और एंटि सेप्टिक हैं और यह आपकी स्किन को किसी तरीके से हां नहीं करते हैं इविन मैं और यह mineral oil para bean sulfate free यानि की cruelty free products होते हैं तो आप इसको undoubtedly use कर सकते हैं और इसमें active ingredients है नीम, apricot और turmeric तो नीम में antibacterial और antimicrobial properties होते हैं जो pimple और acne में bacteria होते हैं उनको deactivate करता है और उनको आगे spread होने से stop करता है इसमें इंग्रेट्स हो यूज किया गया हुआ है apricot, apricot आपकी skin को hydrate करता है बहुत से scrub क्या होते हैं आपकी skin को dehydrate करते हैं जिससे pimple और acne की problem और बढ़ जाती है लेकिन इसमें apricot यूज किया गया है balance करने के लिए जिससे आपकी skin dehydrate ना हो और थार्ट रेक्टिव इंग्रेट्स है टर्मेरिक टर्मेरिक नेच्रल एंटी सेप्टिक होता है जो skin में आपके pimple और acne में bacteria होते हैं उनको reactivate करता है प्लस उनको भी spread होने से stop करता है और उनको heal करता है यानि कि आपके जो acne और pimples के scars हो गए हैं और उनके जो bound हो गए हैं उनको turmeric heal करने का work करती है अब इसकी जो work करता है यह skin को clear करता है और यह problem free skin को बनाता है और अच्छे से skin को exfoliate करता है dead skin cells को remove करता है प्लस skin को brighten करता है definitely यह work करता है और हेमालया well known brand है अब मैं इसको अपने face पर apply करके दिखाऊंगी कि इसको कैसे आपको apply करना है इस scrub apply करने से पहले आपको सबसे पहले अपने face को wash कर लेना है अब मैं इस scrub को अपने face पर apply करोंगी तो apply करने से पहले मैं आप लोगो इसका texture show कर देती हूं आप इसका texture देख सकते हैं यह white and green color का है इसमें जो cream है वो white color की और जो इसके ग्रेन्यूल्स है वो green color की है और यह creamy scrub है और इसके ग्रेन्यूल्स हैं बहुत ही fine है बहुत fine मैंने आप लोग के साथ ever youth scrub का भी review and demo share किया है आपको मैं link नीचे description box में provide कर दूँगी आप आँसे check out कर लीजेगा और इसके ग्रेन्यूल्स उससे भी ज्यादा fine है मुझे लगता है कि ever youth का scrub सभी लोग use कर चुके होंगे और अभी use कर रहे होंगे उससे भी ज्यादा इसके ग्रेन्यूल्स फाइन है तो आपको इस तरीके से अपने face पर इसको apply कर लेना है और आपको gently इसकी massage करनी है मसाज करते समय आपको अपने black ads और white ads का जो area है यानि कि nose और chin area उसको focus करते हुए massage करनी है और अगर आपके pimple और acne जहां भी हैं वहाँ पर आपको gently massage करनी है इस तरीके से और अगर हो सके ज्यादा bound हो रहे हो तो आप उसको avoid करते हुए scrubbing करें इस तरीके से आपको scrubbing करनी है scrubbing आपको week में दो से तीन बार ही करनी है इससे ज्यादा scrubbing आपको नहीं करनी है तो इस तरीके से आप scrubbing करें और scrubbing आपको दो से तीन मिनिट करनी है इससे ज्यादा आपको scrubbing नहीं करनी है इस तरीके से इस scrub को आएस से avoid करते हुए करें मैंने दो से तीन मेंट scrubbing कर लिए अब इसको मैं वाश कर दूँगी अब मैंने फेस वाश कर लिया है आपको इस तरीके से scrubbing कर लिए और scrubbing के बाद आपको फेस वाश करके अपने फेस पर टोनर अप्लाई करना है तो टोनर के लिए मैं यहां पर Ips एंटी बैक्टिरियल फेस बॉशी यूज़ करें आप आज स्गुडनेस का फेस बॉश यूज़ कर सकते हैं मैं इसका रिव्यू एंड एप्लिकेशन आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूं बहुत ही अच्छा फेस बॉश है प्लस आप हिमालया का नीम प्यूरिफाइंग फ है क्योंकि इसमें अप्रिकोट है और नेम है और टर्मिरिक है जो एंटी वेक्टिरिया प्रोपरिटी रखता है चाहिए आपकी स्किन ट्राय हो कॉमिनेशन और नॉर्मल हो किसी के लिए हांफुल नहीं है इसके पार्टिकल्स बहुत फाइन है आप की स्किन को मैं अगर आ ठिकी शूरा तो इसका कोई भी प्रैक यह 50 घ्राइम म्हां आप 100 अच्छा लगे तो आव फ्रेंस आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा है अगर आपको यह वीडियो हैल्फुल लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो बैल आइकन आएगा प्लीज उसको हिट करें जैसे में ने वीडियो में तिल देन बाइ बाइ